फ्रेंट्स इस साल हम सभी भारतवासी अबना 43 वा गर्तन दिवस मना रहे हैं क्योंकि गर्तन दिवस का दिन हमारे लिए बहुत ही जादा खास होता है देश में हर साल इस दिन गर्तन दिवस को बड़े धोंधान से मनाया जाता है लेकिन किया आपने कभी सोचा है कि 26 जनवरी के दिन ही गरतन दुर्दिवस क्यों मनाया जाता है आखर ये तारिक इतनी खास क्यों है नहीं तो चलिये जानते हैं कि 26 जनवरी के दिन ही गरतन दुर्दिवस क्यों मनाया जाता है फ्रंट 26 जन्वरी को सरकारी और निजी प्रतिष्ठानों में बड़ी धूमधाम से जंड़ फैराया जाता है क्योंकि 26 जन्वरी 1950 को भारत का सम्मिधान लागु हुआ था लेकिन वैसे तो 26 जन्वरी 1949 को सम्मिधान सबने इसे अपनाया था लेकिन 26 जन्वरी 1950 को इसे लागू करके गर्तन दुवदिवस घोशित किया गया था लेकिन इसकी वज़ा क्या थी चलिये जानते हैं 26 जन्वरी 1930 को मतलब की आज ही के दिन भारती राष्टी कॉंग्रेज ने भारत को पून स्वराज घोशित किया और 20 साल बाद इसी दिन 26 जन्वरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ और पून स्वराज की तारिक को महत्व देने के लिए 26 जन्वरी को गर्तन दुवदिवस घोशित किया गया और गर्तन दुवस को पहली बार 26 जन्वरी 1950 को मनाया गया इस दिन भारत के पहले राश्टपड़ी डॉक्टर राजिन प्रसाद जी ने 21 तोपो को सलामी देकर जंड़ा फेराया था और 26 जन्वरी के दिन ही गर्तन दुवस मनाया जाता है तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा और चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करिएगा थैंक यू